जैसलमेर शहर प्रदेश का सबसे कम प्रदूशन वाला शहर है। सभी शहरों की तरहे विकास के कदम जैसलमेर में भी पड़े हैं। पुराने शहर के बाहर नए शहर ने अपने पाँफ पसा रहे हैं। नई सड़कें बनी हैं तो नए भवन भी बन रहे हैं। लेकिन जैसलमेर के इस विस्तार में प्रशासन ने समय की चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए ना किवल चौडी सडकें ही बनाई हैं बलकि जैसलमेर के परमपरागत शिल्प को सुरक्षित रखने के लिए बाकाइदा प्रस्ताव पारित करके या देश जारी कर रखे हैं कि हर नई इमारत के निर्मान में ना किवल जैसलमेर के शिल्प का ही ध्यान रखा जाए बलकि इमारत के बाहरी हिस्से में वही पत्थर लगाना होगा जिस हलके पीले रंग के मार्बल से पूरे शहर का निर्मान हुआ है प्रशासन के इस कदम से जहां एक और नविकसिच शहर पुराने शहर का ही हिस्सा नजर आता है वहीं वाहनों की बरती संख्या से होने वाले प्रदूशन को रोकने के लिए पूरे शहर में बकायदा सड़क के साथ साथ व्रक्षारूपन किया गया है हारे पेड़ों की ये मौझूदगी एक आएक परेटकों को आश्चर में डाल देती है एक बार तो उन्हें विश्वास ही नहीं होता कि वो रिगिस्तान के बीच और बीच बसे शहर में खड़े हुए है शहरों में ओद्योगी की करण के कारण होने वाले प्रदूशन से भी जैसल मेर बचा हुआ है प्रदेश के पश्चिमी छोर पर बसे होने के कारण यहां बड़े उद्योग नहीं लगे है वहीं स्थानिय उद्योग धंदों का भी प्रदूशन नाम मात्र का है पैदा करने के नाम पर जैसलमेर हवा की ताकत से बिजली पैदा कर रहा है लेकिन इस प्रक्रिया में भी प्रदूशन का नामों निशान नहीं है इसी तरहे ना तो यहां केसी भी प्रकार का रसायनिक प्रदूशन है और शुष्क जमीन, पानी की कमी और तेज गर्मी के कारण बैक्टीरिया आदी भी पनप नहीं पाते हैं इसलिए शहर इस तरहे के प्रदूशन से भी पूरी तरहे मुक्त है योजना बध तरीके से शहर के विकास को नियंतरित करके जैसलमेर प्रशासन ना केवल शहर के स्थापत्य की छाप को बचाय रखा है बलकि सफलता पूर्वक व्रक्षार उपन करके प्रदूशन पर भी नियंतरन रखा है अपने इस प्रयास से जैसल मेर दूसरे शहरों के लिए एक आदर्श भी बन सकता है